हेलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर में हमने कंप्लीट कर लिया था इंडक्टेंस ऑफ ट्रांसमिशन लाइन। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं कैपेसिटेंस ऑफ ट्रांसमिशन लाइन। तो इंडक्टेंस को समझने के बाद कैपेसिटेंस में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, इसको हम इसी लेक्चर में कवर कर लेंगे। तो ये है आपका कैपेसिटेंस ऑफ ट्रांसमिशन लाइन। देखिए, पहले जैसे हमने इंडक्टेंस निकाला था तो हमने कुछ स्टेप्स देखी थी। किस तरह की स्टेप्स थी, जिसमें पहले हम magnetic field intensity find out करते थे, उसके through magnetic field density find out करते थे, फिर हम मैग्नेटिक फ्लक्स निकालते थे, देन हम फ्लक्स लिंकेज निकालते थे और उसको जो करंट से डिवाइड कर देते थे तो इंडक्टेंस आ जाता था। यहाँ पे हमें कौन सी स्टेप्स फॉलो करनी है, वो फर्स्ट स्टेप है, आपको पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होती है। ये होता है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, D upon epsilon naught epsilon R. ये हम पहले भी एक जगह देख चुके हैं। और डी क्या होता है आपका, डी होता है आपका चार्ज पर यूनिट एरिया। अब यहाँ पे एरिया की जगह क्या आ जाता है, टू पाई एक्स, क्योंकि क्यू पहले से ही किसमें गिवन है, क्यू आपका कुलाम पर मीटर में गिवन है, तो ये तो डी हो गया। और नीचे हम डिवाइड कर देते हैं एप्सिलॉन not epsilon R से। तो मैं अब ई को डायरेक्टली लिख सकता हूँ। फाइनली आपको याद रखना है, ये कई बार रिलेशन यूज होता है, two pi epsilon naught epsilon R X, ये आपका ई हो गया है। तो फर्स्ट स्टेप में अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकाल लेते हो तो आपको पता है कि वोल्टेज कितनी होती है। वोल्टेज कैसे रिलेट करोगे आप, इंटीग्रेशन कर दोगे कहाँ से कहाँ तक, स्मॉल are से डी तक, यानी कि जिस वैल्यू से लेकर के आप जिस पॉइंट की बात कर रहे हो। सपोज ये आपका कंडक्टर है, ये इसकी रेडियस है आर, और आप बात कर रहे हो किसी डी डिस्टेंस पे आपको निकालना है, कहाँ पे, डी डिस्टेंस पे। तो आपने डी डिस्टेंस पे कोई एक पॉइंट लिया और डी एक्स इसको मान लिया आपने, इस एक यूनिट एरिया को डी एक्स, यूनिट लेंथ को डी एक्स मान लिया यहाँ पे। तो अब आप वोल्टेज को कैसे निकाल सकते हो, इंटीग्रेशन कर दोगे आर, आर से डी डिस्टेंस तक, किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी है यहाँ पे, ई डी एक्स। तो ये आपका आ जाएगा। इसको माइनस में भी लिखा जा सकता है, माइनस में लिखेंगे तो इंटीग्रेशन की लिमिट चेंज हो जाएंगी, रिवर्स हो जाएंगी, तो ये माइनस में क्या लिखा जाएगा, ई डी एक्स। तो दोनों तरह से ये आपको बुक्स में लिखा मिल सकता है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे एक बार आप जानते हो कि वोल्टेज और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को जब रिलेट करोगे आप, और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्यू पे डिपेंड कर रही है, तो कहीं ना कहीं आपके पास वी और क्यू में रिलेशन मिल जाएगा।
वी को आप फंक्शन ऑफ क्यू में निकाल लोगे। अगर ये फाइंड आउट कर लेते तो आपको पता है कि Q is equal to क्या होता है, सी वी, यानी कि कैपेसिटेंस निकालने के लिए आप क्या करना पड़ेगा, जितना भी चार्ज है उसको वोल्टेज से डिवाइड करना होगा। तो ये बेसिक फॉर्मूला है कैपेसिटेंस निकालने का, पर इसको करने के लिए आपको वोल्टेज को चार्ज की टर्म्स में कन्वर्ट करना था, तो वो करने के लिए आपने ये सब स्टेप्स को किया है। ठीक है, ये हमने जब केबल का कैपेसिटेंस फाइंड आउट किया था तब भी इन्हीं पॉइंट्स को डिस्कस किया था। तो हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखेंगे capacitance of capacitance of single conductor. आपके पास कोई सिंगल कंडक्टर है, उसका आपको कैपेसिटेंस फाइंड आउट करना है। तो ये आपके पास सिंगल कंडक्टर हो गया। अभी तक जब इंडक्टेंस फाइंड आउट कर रहे थे तो वहाँ पे दो क्वांटिटीज आ रही थी, इंटरनल और एक्सटर्नल। हम कंपेयर करते हुए चलेंगे इंडक्टेंस से। तो इंडक्टेंस जब हमने सिंगल कंडक्टर का निकाला था तो हमने इंटरनल अलग से फाइंड आउट किया था और एक्सटर्नल अलग से फाइंड आउट किया था। बट हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि इंटरनल कैपेसिटेंस तो कुछ होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा देखिएगा। सपोज ये आपका कंडक्टर है और हमने कोई एक पॉइंट मान लिया जिस पॉइंट पे हम मान के चल रहे हैं कि कैपेसिटर की दूसरी प्लेट है, क्योंकि कैपेसिटेंस कब बनता है, जब दो प्लेट्स के बीच में कोई डायलेक्ट्रिक मीडियम हो, तो हमें कुछ ना कुछ एक बेस मानना होगा। तो हमने वो बेस माना है कितनी डिस्टेंस पे, डी डिस्टेंस पे कैपेसिटेंस की सपोज दूसरी प्लेट है और इसको डी एक्स हमने यहाँ पे मान लिया है। इस कंडक्टर की लेंथ हमने मानी है L is equal to one metre, क्योंकि हम यूनिट लेंथ पे कैपेसिटेंस निकालते हैं। जैसे हमने इंडक्टेंस किसमें निकाला था, यूनिट लेंथ में निकाला था, हमने सारी सब्जी की यही बात की थी, हेनरी पर मीटर। इसी को लेकर के चलते हैं यहाँ पे हम क्या बात करेंगे, ये आपका फेराडे पर मीटर में आएगा। ठीक है, तो ये आपकी डिस्टेंस डी हो गई है। अब हमें पता है कि कैपेसिटेंस कब बनता है, दोनों चार्ज की प्लेट्स पे क्या चार्ज आ जाता है दोनों प्लेट्स पे, तो यहाँ पे सपोज एक चार्ज बन जाएगा क्यू क्यू क्यू, यहाँ पे चार्ज हो गया। इसी तरह का आपको चार्ज डी पॉइंट के बाद भी आपको मिलेगा। तो यहाँ पे कैपेसिटेंस इंटरनल क्यों नहीं बना, कंडक्टर के अंदर इंटरनली बने का मतलब क्या है, इंटरनल कैपेसिटेंस कब बनता है, जब इंटरनल भी क्या हो जाता, चार्ज का डिवाइडेशन हो जाता। पर ऐसा नहीं होता है। इंटरनल हम जानते हैं कि किसी भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होती है, जीरो होती है। और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो गया तो अगर हम आगे फॉर्मूला ड्राइव भी करेंगे तो कैपेसिटेंस भी कितना आएगा, जीरो आएगा। और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो क्यों होती है, क्योंकि आप जानते हो J is equal to क्या होता है, सिग्मा ई होता है। तो यहाँ से मैं ई क्या बोल सकता हूँ, J upon sigma. और हम जानते हैं for conductor sigma is very high, और सिग्मा जब हाई होगा तो ई नियरली क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। और जब ज़ीरो होगा तो यहाँ पे किसी तरह का कैपेसिटेंस नहीं बनेगा। तो पहली चीज़ समझ में आ गई कि यहाँ पे कैपेसिटेंस ओनली कौन सा होगा, एक्सटर्नल होगा, इंटरनल जैसा कोई कंसेप्ट नहीं होता है। जबकि इंडक्टेंस में हमने दोनों निकाले थे, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो फर्स्ट चीज़ तो क्लियर हो चुकी है। अब हमें बस ये बाहर वाला जो कैपेसिटेंस है वही है, तो उसी को निकालना है। तो निकालने के लिए पहली स्टेप क्या है, हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकलेंगे, लिखेंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी, चार्ज हमको पता है क्यू है, फिर हम क्यू से two pi epsilon naught epsilon R x को जो है डिवाइड कर देंगे, यही होता है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। अब इससे अगर हमें वोल्टेज निकालनी है, वोल्टेज कैसे निकलेगी, ये रेडियस कितनी है, आर है, तो are to D इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं, तो वोल्टेज क्या आएगी, are to D में अगर इसका इंटीग्रेशन कर देता हूँ ई डी एक्स का, या फिर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, minus of D two R E D X भी लिख सकता हूँ। तो जब हम इस इंटीग्रेशन को परफॉर्म करते हैं तो वी का फॉर्मूला क्या आता है, Q upon two pi epsilon naught epsilon R, one upon x का लॉग एक्स होगा, लॉग एक्स होगा तो लॉग एक्स में जब लिमिट पुट करोगे तो log D minus log R होगा, तो फाइनली क्या आ जाएगा, log E base D upon R. तो ये आपको मिल गया है वोल्टेज, ठीक है। अब चार्ज ये कहाँ पे है, डी डिस्टेंस पे हम बात कर रहे हैं, तो डी डिस्टेंस पे कितनी वोल्टेज जो होगी वो हमने यहाँ पे फाइंड आउट की है। तो वोल्टेज और चार्ज का रिलेशन हमें मिल चुका है। तो हम कैपेसिटेंस जानते हैं क्या होता है, कैपेसिटेंस होता है क्यू अपॉन we. तो जब यहाँ पे हम क्यू अपॉन we करेंगे तो आपके पास फाइनल आंसर क्या मिलेगा, two pi epsilon naught epsilon R divided by log E base D by R. तो किसी सिंगल कंडक्टर का अगर हमें कैपेसिटेंस निकालना है डी डिस्टेंस पे, डी डिस्टेंस पे किसी सिंगल कंडक्टर का अगर कैपेसिटेंस निकाला जाएगा तो कितना आता है, two pi epsilon naught epsilon R divided by log E D by R. अब इसके जितने भी फॉर्मूले हैं इसी ट-, इन्हीं टर्म्स में आएंगे। जैसे हमने इंडक्टेंस के केस में क्या देखा था कि ज़्यादातर फॉर्मूले कैसे आ रहे थे, two into ten raise to power minus seven log E, और यहाँ पे आ रहा था आपके पास capital R by small R dash, R dash आ रहा था, यहाँ पे डायरेक्टली are आएगा, वहाँ पे कैपिटल आर डिस्टेंस पे लिया था हमने, यहाँ पे स्मॉल डी डिस्टेंस पे लिया है। तो फॉर्मूले की जो फॉर्म है, यानी कि आपको सारे फॉर्मूले कैपेसिटेंस के अंदर इसी फॉर्म में मिलेंगे। तो ये आपका फर्स्ट फॉर्मूला आ गया है। यहाँ पे एक चीज़ जो समझने की है वो क्या है कि आर डैश जैसा कोई कंसेप्ट नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पे इफेक्टिव रेडियस नहीं है। इफेक्टिव रेडियस कब आ रही थी, जब आपको इंटरनल भी इंडक्टेंस बन रहा था तब आ रही थी। यहाँ पे इंटरनल कोई कैपेसिटेंस नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे directly two pi epsilon naught epsilon R log E D by R आपका आंसर हो जाएगा। और ये किस फॉर्म में आएगा, फेराडे पर मीटर, क्योंकि चार्ज है जो आपने किस में लिया है, कूलाम पर मीटर में लिया है, तो इसलिए ये भी आंसर भी किस में आया है, फेराडे पर मीटर में आया है। ये हो गया सिंगल कंडक्टर का। अगर हमें यही काम करना है किसमें, single phase two wire line में करना है। टू वायर लाइन का मतलब क्या है, दो कंडक्टर होंगे। तो सेकंड केस आपका क्या बनेगा, capacitance of, capacitance of single phase two wire line.
यहाँ पे क्या होगा, टू वायर लाइन का मतलब क्या है कि आपके पास दो कंडक्टर हैं ए और बी, इन दोनों के बीच में आपको कैपेसिटेंस निकालना है। दोनों के बीच में मीडियम है एयर, दोनों प्लेट्स हैं तो कोई ना कोई कैपेसिटेंस बनेगा, और ये डिस्टेंस सपोज इनके बीच में है डी डिस्टेंस है, ठीक है, और ये कैपेसिटेंस को हम बोल देते हैं सी ए बी। अब हम जानते हैं इसके अंदर हमें कैपेसिटेंस निकालना है, तो जैसे हम लास्ट केस में यानी कि इंडक्टेंस में कंडीशन लेकर के चलते थे कि I A plus I B is equal to zero, यहाँ पर जो कंडीशन लेकर के चला जाएगा वो है ए पर चार्ज प्लस बी पर चार्ज जो है वो इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। इस कंडीशंस को हमें फॉलो करना है। अब हमें पता है कि निकालना क्या है, सी ए बी निकालना है, तो सी ए बी क्या होगा, किसी भी एक प्लेट का चार्ज ले लेते हैं, या तो क्यू ए चार्ज ले लेंगे या फिर आप क्यू बी चार्ज ले लो, उसको डिवाइड कर दो किससे, उसके बीच में जो वोल्टेज है वी ए बी से, तो आपको कैपेसिटेंस मिल जाएगा। दोनों फॉर्मूले से ही कैपेसिटेंस निकाला जा सकता है, तो हम किसी एक फॉर्मूले को यूज़ करके यहाँ पे कैपेसिटेंस फाइंड आउट कर लेते हैं। तो आपको कुल मिलाकर के वी ए बी निकालना है, और वी ए बी आपका किस टर्म्स में आएगा, फंक्शन ऑफ चार्ज में आएगा, और फिर आप क्या करोगे, C A B Q by V करके सी ए बी निकाल सकते हो। तो आपका जो टास्क है वो क्या हो गया है, V A B find out करना है। अब वी ए बी क्या होता है यहाँ पे, V A minus V B. तो वी ए कैसे निकाला जाएगा, वी ए का फॉर्मूला क्या होगा, charge Q A divided by two pi epsilon naught epsilon R log E D by R, यही फॉर्मूला देखा था हमने, minus Q B upon two pi epsilon naught epsilon R log E D by R. ये फॉर्मूला कहाँ से आया है, जैसा हमने लास्ट केस में देखा था वोल्टेज का, ये वाला जो फॉर्मूला था वही हमने यहाँ पे यूज़ किया है, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे दिस, ये आ गया आपके पास। अब हम जानते हैं कि Q A plus Q B is equal to zero, तो क्यू बी क्या होगा, माइनस ऑफ क्यू ए होगा। तो इसको जब यहाँ पे पुट किया जाएगा तो ये माइनस साइन प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, और जब ये प्लस में कन्वर्ट होगा तो वी ए बी जो है आपके पास क्या आ जाएगा, क्यू ए कॉमन लिया जा सकता है। अब यहाँ पे क्यू ए, क्यू ए जब कॉमन लिया जाएगा बट डबल हो जाएगा, इसका डबल होने से क्या होगा, नीचे pi epsilon naught epsilon R आ जाएगा और log E D by R आ जाएगा। अब जानते हैं हम कैपेसिटेंस क्या होगा, सी ए बी, वो होगा आपके पास Q, Q A divided by V A B, यही होगा। तो Q A divide by V A B करने पे क्या आएगा, pi epsilon naught epsilon R divided by log E D by R. तो ये आ गया आपके पास कैपेसिटेंस, इसको हम फेराडे पर मीटर में भी लिख सकते हैं। तो ये जो फॉर्मूला निकल के आया है यहाँ पे, ये जो फॉर्मूला जो निकल के आया है ये किसको बता रहा है, सेकंड फॉर्मूला है इस कैपेसिटेंस का ये, तो ये बता रहा है आपके दो कंडक्टर्स के बीच में कितना कैपेसिटेंस बन रहा है, यानी कि सी ए बी को ये डिक्टेट कर रहा है। दो कंडक्टर्स हैं उनके बीच में कितना कैपेसिटेंस बन रहा है उसको बता रहा है। बट एग्जाम में कई बार पूछा जाता है दो कंडक्टर्स के बीच में ना पूछ करके वो इसको पूछता है, एक न्यूट्रल पॉइंट मान लेते हैं, इसको हम अर्थ से कैपेसिटेंस ही बोल देते हैं, ये आपसे पूछा जाता है। यानी कि ए कंडक्टर बी कंडक्टर, इसको हमने डिवाइड कर दिया सी एन और सी एन में, यानी सी ए बी को हमने दो पार्ट्स में तोड़ दिया है, सी एन और सी एन में, ठीक है। अब आपसे पूछा जाता है कि capacitance to earth find out कीजिए। दो कंडक्टर लाइन है, देखो क्वेश्चन को समझना, ये तो क्या बता रहा है सी ए बी, ये बता रहा है capacitance between two conductors, capacitance between two conductors, और ये जो है सी एन वो क्या बता रहा है, कैपेसिटेंस टू अर्थ बता रहा है, कैपेसिटेंस टू अर्थ बता रहा है, यानी कि टू कंडक्टर की लाइन है तो कैपेसिटेंस टू अर्थ क्या होगा। हमने कुछ नहीं किया है, जो सी ए बी है उसको हमने टू पार्ट में तोड़ दिया है, सी एन और सी एन दोनों सेम पार्ट है, तो हम जानते हैं कैपेसिटेंस का ये एक, अ, दो कैपेसिटेंस का कंबाइंड फॉर्म है सी ए बी, तो सी ए बी क्या सी एन किसके इक्वल होगा, टू सी ए बी के इक्वल होगा, सीरीज कॉम्बिनेशन वाला कंसेप्ट लगा दिया यहाँ पे हमने। तो सी एन क्या हो गया, टू सी ए बी, तो हम यहाँ से सी एन निकालना है अगर हमें, तो हम क्या करेंगे, सी ए बी को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वो आपका आ जाएगा two pi epsilon naught epsilon R divided by log E D by R farad per metre, ठीक है। ये फॉर्मूला किसका है, कैपेसिटेंस टू अर्थ का फॉर्मूला है, कैपेसिटेंस टू अर्थ। तो इस केस में जो हमने सेकंड केस स्टार्ट किया था, इसमें दो फॉर्मूले आपके पास निकल के आए हैं। अगर आपसे दोनों कंडक्टर्स के बीच में कैपेसिटेंस पूछ ले या फिर कैपेसिटेंस टू अर्थ पूछ ले, अगर दोनों के बीच में पूछता है तो pi epsilon naught epsilon R divided by log E D by R आता है, और अगर अर्थ के बीच में पूछ लिया जाए तो टू पाई इसका जस्ट डबल हो जाता है, log E D by R हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास फॉर्मूले आ गए हैं। डी क्या है, डिस्टेंस बिटवीन दी कंडक्टर। अब अगर आप इसको देखो इन फॉर्मूलेज को, कोई भी फॉर्मूला अब तक हमने देखा है तो कैपेसिटेंस का जो जनरल फॉर्मूला है उसमें चेंज कहाँ पर होता है, two pi epsilon naught epsilon R. अगर अर्थ से हमें निकालना है, किससे निकालना है, अर्थ से निकालना है। अब सभी केस में हम अर्थ से ही फाइंड आउट करेंगे, तो ज़्यादातर जो फॉर्मूला आता है वो इस तरह का आता है, log E D by R. यहाँ पे हम मान सकते हैं, अब हम सब फॉर्मूले को डिराइव नहीं करेंगे, अब हम इंडक्टेंस से कंपेयर करके फॉर्मूले निकालेंगे। जैसे वहाँ पर भी क्या आता था, लॉग ऊपर क्या आता था कैपिटल आर, नीचे स्मॉल are dash आता था, तो ऊपर वाले को हम बोलते थे म्यूचुअल जीएमडी और नीचे वाले को सेल्फ जीएमडी। सेम काम हमें यहाँ करना है, यहाँ पे हमें म्यूचुअल जीएमडी निकाल लेना है और यहाँ पे हमें सेल्फ जीएमडी निकाल लेना है, निकाल लेना है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब आपको अलग अलग फॉर्मूले याद रखने की जरूरत नहीं है। जैसे इंडक्टेंस में D R by R dash होता था, ऐसे ही यहाँ पे डी बाई are है, तो उसी को कंपेयर करके हम सारे फॉर्मूले लिख सकते हैं। देखें हम कैसे लिखेंगे। अब थर्ड केस में अगर हमें फॉर्मूला बनाना है, क्या है third case, three phase transposed Line. Three phase transpose line में क्या होगा, सी एन क्या आएगा, two pi epsilon naught epsilon R. Earth से कैपेसिटेंस है सी एन है, बाकी नीचे क्या आता है, वहाँ पर क्या आ रहा था सेम वैसे ही लिखना है। इंडक्टेंस में क्या आ रहा था, D one D two D three, इनकी पावर क्या था वन बाई थ्री था, और नीचे क्या था आर डैश, यहाँ पे ओनली are आएगा। तो ये इसका फॉर्मूला बन गया। तो अब आपको याद रखना ईजी हो जाएगा इसको। फोर्थ केस क्या है, अगर आपसे पूछ लिया जाए बंडल कंडक्टर का, बंडल कंडक्टर के लिए अगर आपको कैपेसिटेंस निकालना है, कैपेसिटेंस टू अर्थ निकालना है, तो क्या लिखोगे, two pi epsilon naught epsilon R log E. ऊपर क्या आएगा, म्यूचुअल जीएमडी आएगी, और नीचे क्या आएगा, जो आपकी सेल्फ जीएमडी है। डीएम क्या है आपकी, जीएमडी है, डीएस को आप जीएमआर भी बोल सकते हो या फिर आप इसको सेल्फ जीएमडी भी बोल सकते हो। इसी तरह से आप इसको म्यूचुअल जीएमडी भी बोल सकते हो, ठीक है। तो ये बंडल कंडक्टर के लिए बन गया। अगर डबल सर्किट लाइन होगी तो क्या बनेगा, डबल सर्किट लाइन में बनेगा आपके पास two pi epsilon naught epsilon R. Double circuit line में होगा, ट्रांसपोजिशन भी है, तो जैसा वहाँ पे लिया था हमने डबल सर्किट लाइन में अगर ट्रांसपोजिशन भी हो तो आपको एवरेज लेना होगा। एवरेज लेने की वजह से दोनों में क्या आ जाता है, वन थर्ड पावर आ जाती है। तो यहाँ पे क्या होगा, D M one D M two D M three divided by D S one D S two D S three, और इन दोनों की पावर क्या हो जाएगी, वन थर्ड हो जाएगी। तो इस तरह के फॉर्मूले आ सकते हैं। ज़्यादातर जो न्यूमेरिकल्स इनके ऊपर आए हैं वो इसी फॉर्मूले के ऊपर आए हैं, जो आपका बेसिक फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले के ऊपर न्यूमेरिकल पहले एग्जाम्स में पूछे गए हैं, गेट के अंदर आ चुके हैं, तो आपको यही यूज़ करना है। बाकी मैंने और जितने फॉर्मूले हैं जो बन सकते हैं वो भी आपको बता दिए हैं। तो ये हो गया कैपेसिटेंस की कहानी यहाँ पर हो जाती है। अब कैपेसिटेंस अगर आपको पता चल चुका है, अर्थ के बीच में कैपेसिटेंस पता चल चुका है, तो इसके से रिलेटेड और भी बहुत चीज़ें पूछी जा सकती है। जैसे अगर आपको कैपेसिटेंस पता है तो आपसे कैपेसिटिव रिएक्टेंस पूछा जा सकता है, तो वो कैसे निकालोगे, वन अपॉन ओमेगा यानी कि टू पाई एफ, और आपको कैपेसिटेंस पता है सी एन, तो ये क्या किस में आएगा, ohm per metre per phase. देखो कैपेसिटिव रिएक्टेंस हो, इंडक्टिव रिएक्टेंस हो या फिर रेजिस्टेंस हो, तीनों ओम में होते हैं। अब कैपेसिटेंस पर मीटर में है तो ये भी किसमें आएगा, पर मीटर में आएगा, तो ओम पर मीटर हो गया, और पर फेस वैल्यू है इसलिए पर फेस लिखा हमने यहाँ पे। बी की बात हम करते हैं, ससेप्टेंस है, ये क्या होता है, रिवर्स ऑफ एक्स ही होता है, तो ये two pi F C N आ जाएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए अर्थ का चार्जिंग करंट कितना है, तो चार्जिंग करंट निकालने के लिए क्या करोगे, आपको आई सी पी एच निकालना है। जैसे आपने केबल के अंदर निकाला था तो क्या करते हो, वन और two pi F C N और V P H, V voltage into क्या करोगे, कैपेसिटिव रिएक्टेंस को मल्टीप्लाई करोगे, तो voltage I is equal to क्या होता है, we by Z होता है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, we by x सी हो जाएगा, एक्स सी का रिवर्स आएगा तो क्या आ जाएगा, two pi F C N V P H आ जाएगा। ये चार्जिंग करंट हो गया। अब ये भी किस में होगा, एम्पियर पर मीटर पर फेस होगा, क्योंकि पर फेस कैपेसिटेंस है और पर मीटर में कैपेसिटेंस की वैल्यू है।
अगर यहीं आपसे पूछ लिया जाए रिएक्टिव पावर कितनी कंज्यूम करेगा ये जो लाइन का कैपेसिटेंस है, तो वो कैसे निकाला जाएगा, क्यू सी पी एच क्या होगा, रिएक्टिव पावर कंज्यूमशन कैसे निकाला जाता है, वी स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या करते हैं हम, रिएक्टेंस करते हैं। तो रिएक्टेंस वी स्क्वायर से जब इस रिएक्टेंस को डिवाइड करेंगे तो ये वापस से ऊपर आ जाएगा, क्योंकि पहले ही वन अपॉन में क्वांटिटी है, तो क्या आ जाएगा two pi F C N V P H square. अब ये भी किस में आएगा, वार पर मीटर पर फेस में आएगा, वार पर मीटर पर फेस के अंदर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे फेस वोल्टेज आप जानते ही हो कैसे निकाली जाती होगी, ज़्यादातर न्यूमेरिकल्स में जो है लाइन वोल्टेज गिवन होगी, तो फेस वोल्टेज निकालने के लिए आप वी एल को रूट थ्री से डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगी, फेस वोल्टेज यहाँ पे मिल जाएगी। तो ये आपके कैपेसिटेंस से रिलेटेड जो पॉइंट बनते हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब एक लास्ट चीज़ है वो है effect of earth on capacitance between the conductors. वैसे तो ये टॉपिक है जो आपका ईएमटी का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी का, पर कैपेसिटेंस हम स्टडी कर रहे हैं इसलिए हम इसको भी यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको एक डायरेक्टली केस याद रखना है, पहले तो मैं उस केस का डेरिवेशन आपको करा देता हूँ, फिर आप फाइनली वो बस वो एक केस याद रखिए कि अगर अर्थ का जो इफेक्ट है उसको भी अगर हम कंसिडर करेंगे तो क्या चेंज आता है रिजल्ट में। पहले तो टॉपिक को समझिएगा, टॉपिक क्या कहना चाहता है, क्या हेडलाइन होगी, effect of earth, effect of earth on capacitance between the conductors, between the conductors, effect of earth between the, uh, effect of earth on capacitance between the conductor. इसमें क्या कहना चाह रहा है, अभी तक हमने जो ए बी निकाला था, ये ए और बी था, यहाँ पर हमने क्या निकाला था, कैपेसिटेंस निकाल लिया था इन दोनों के बीच में। वो अपना आंसर क्या आया था, फाइनल आंसर आया था अपना, जब हमने सी ए बी निकाला था वो आपका आया था, दोनों के बीच में जो कैपेसिटेंस हम निकालना चाह रहे हैं उसका आंसर आया था pi epsilon naught epsilon R divided by log E D by R, ठीक है, यही आंसर आया था। ये किसके बीच में, दो कंडक्टर्स के बीच में कैपेसिटेंस है। अब यहाँ पे अर्थ का इफेक्ट का मतलब क्या है कि कंडक्टर और उनके नीचे अर्थ तो होगी, पोल्स, पोल्स कहाँ पे लगे होते हैं, अर्थ पे लगे होते हैं। तो ये सपोज वो कंडक्टर है और यहाँ पे सपोज एक पोल है ए का और एक बी का पोल है और ये कंडक्टर्स हैं, ठीक है। तो हम एक बेसिक कंसेप्ट है जो ईएमटी में यूज लिया जाता है जिसका नाम है मिरर। इसमें हम बोलते हैं यूजिंग मेथड ऑफ इमेज, इसको बोलते हैं using method of image. EMT का कंसेप्ट है कि कोई भी अगर चार्ज होता है और नीचे कोई कंडक्टिव प्लेट होती है, तो अर्थ जैसा कि कंडक्टिव प्लेट है तो उस पे सेम डिस्टेंस पे, सपोज ये डिस्टेंस आपकी कितनी है, ये आपकी एच डिस्टेंस है, तो सेम डिस्टेंस पे एक अपोजिट चार्ज बन जाता है। तो यहाँ पे हम एक अपोजिट चार्ज मान लेंगे क्योंकि अर्थ के अंदर बहुत सारे चार्ज हैं, उनमें से हमने सेम डिस्टेंस पे एक चार्ज ले लिया जिस पे कितना चार्ज है, अगर इस पे क्यू ए है चार्ज तो यहाँ पर जो चार्ज होगा वो होगा Q C is equal to minus of Q A, क्योंकि ये सी पॉइंट है, ठीक है।
इसी तरह से इसकी डिस्टेंस कितनी है, एच है, तो सेम डिस्टेंस पे एक और चार्ज होगा जिसको हम बोलेंगे यहाँ पे, इसको हमने एम बोल दिया है, तो क्यू एम क्या होगा यहाँ पे, माइनस ऑफ क्यू बी, क्योंकि यहाँ पे क्यू ए चार्ज है और यहाँ पे क्यू बी चार्ज है, ठीक है। तो अभी तक हमने अर्थ के इफेक्ट को कंसिडर नहीं किया था, यानी कि आपके पास जो केस बन रहा था वो बस इतना सा था, ए और बी कंडक्टर थे, बट अब आपको पता चला कि अर्थ की वजह से भी जो है मिरर इमेज बनेंगी चार्ज की, और वो चार्ज भी क्या करेंगे, आपके रिजल्ट को इफेक्ट करेंगे, वही हमें निकालना है। ये कंडीशन तो हमें यहाँ पर भी पुट, पुट करनी है कि Q A plus Q B क्या है, इक्वल टू जीरो होता है। तो हमने पहले वाले केस में कैसे निकाला था, हमें पता है कि चार्ज कैसे निकाला जाएगा, सी ए बी क्या होगा, Q A upon V A B होगा, यही एक फॉर्मूला है जो हमें यूज़ करना है। फिर हमने वहाँ पर वी ए बी निकाल लिया था, अब आपको वी ए बी ही यहाँ पर निकालना है, पर अब आपको इन दोनों चार्ज को सी और एम को भी कंसिडर करना होगा। तो ऐसा करने पे क्या आता है देखिए, तो अगर आप अब वी ए बी निकालोगे तो वी ए बी कितना आएगा, मैं कॉमन ले लेता हूँ one upon two pi epsilon naught epsilon R, क्योंकि ये तो आता ही है। ऊपर क्या आ जाएगा, सपोज क्यू ए आ गया log E D A B, A और बी के बीच में distance divided by R plus Q B log E R upon D B A, minus आता इसलिए उसने उसको रिवर्स कर दिया है, ठीक है। प्लस क्यू सी हो गया log E D C B upon D C A, plus आ गया Q M log E D M B upon D M A. तो ये जो दोनों टर्म्स आई हैं ये किसकी वजह से आई हैं ये दोनों टर्म्स अब, क्योंकि अब आपको ये दोनों चार्ज को भी कंसिडर करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, वी ए बी जो है आपका, इन सब टर्म्स को जो आप यूज़ करते हो Q A plus Q B put करते हो, क्योंकि कुछ वैल्यूज पुट करनी होगी, कौन कौन सी वैल्यूज पुट करोगे, Q A plus Q B कितना है, जीरो है। उसके अलावा जो क्यू सी है वो क्या है, माइनस ऑफ क्यू ए है, और जो क्यू एम है वो क्या है, माइनस ऑफ क्यू बी है, ठीक है। यही इमेजिंग का होता है, इमेज थ्योरी यही होती है कि जो भी आप ई एम टी में अगर आपने यूज़ किया होगा तो आपको ये समझना बड़ा ईजी है कि बी की जस्ट नेगेटिव इमेज है जो अर्थ के अंदर बन जाती है, क्योंकि अर्थ क्या है, कंडक्टिव प्लेट का काम करती है, इसलिए इन सबको जब पुट करते हैं तो आपके पास जो वी ए बी की वैल्यू आती है वो आती है Q A upon pi epsilon naught epsilon R log E D upon R root of one plus D square upon four H square. ये आपके पास रिजल्ट मिलता है। और इससे जब आप सी ए बी निकालते हो, सी ए बी क्या होगा, Q A upon V A B होगा। तो जब आप इस चीज़ को फाइंड आउट करते हो तो फाइनल रिजल्ट क्या मिलेगा, pi epsilon naught epsilon R divided by log E D upon R root one plus D square upon four H square. तो आपको बस याद क्या रखना है कि जो अर्थ का इफेक्ट तो आपको समझ में आ गया, ठीक है, दो चीज़ें समझ में आ गई, अर्थ का इफेक्ट क्यों है, क्योंकि कंडक्टिव, कंडक्टर के जो वायर्स हैं वो अर्थ से जितना पास होंगे तभी ये इफेक्ट सबसे ज़्यादा होगा। अगर ये बहुत दूरी पर बनाया जाए, यानी कि पोल की हाइट बहुत ज़्यादा हो, तो ये इफेक्ट भी क्या होगा, कम होगा।
बट हम लेकर के चलते हैं इफेक्ट है। तो ये इफेक्ट जब है तो इसका इफेक्ट होने के बाद कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या आएगी, ये आएगी। पहले क्या आ रही थी, ओनली डी बाई are आ रहा था, अब क्या आ रहा है, डी बाई are के साथ root one plus D square upon four H square आ रहा है। तो आपको बस इतनी सी टर्म्स याद रखनी है, बाकी आपको डेरिवेशन की प्रॉब्लम नहीं लेनी है। बाकी मैंने समझा दिया है, फिर भी डायरेक्टली आपको यही रिजल्ट याद रखना है। तो हम यहाँ पे एक चीज़ लिख सकते हैं कि if height of tower, if height of tower जो है बहुत ज़्यादा है, यानी कि एच आपकी डी से बहुत ज़्यादा है। डी का मतलब क्या है, जो, जो कंडक्टर है उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो तो डी है, और हाइट, टावर की हाइट का मतलब क्या है, ये जो हाइट है, ये वाली जो हाइट है एच है। तो ये आपको क्या करनी है, अब अगर आपने मान लिया कि एच बहुत ज़्यादा है डी से, तो आपको पता है कि जो D square upon four H square आएगा वो क्या हो जाएगा, नियरली ज़ीरो हो जाएगा। डी बहुत ज़्यादा है क्योंकि, सॉरी एच बहुत ज़्यादा है किससे, डी से, इसलिए अगर ऐसा होगा तो ये वाली टर्म्स हैं जो जीरो हो जाएगी और ये वाली टर्म जीरो होगी, तो वापस से रिजल्ट क्या मिल जाएगा आपको, जो रिजल्ट है वो क्या मिलेगा, pi epsilon naught epsilon R divided by log E D by R. तो हम इस कंडीशन से क्या कह सकते हैं, अगर हम हाइट ऑफ टावर को बहुत ज़्यादा यानी कि, अ, डिस्टेंस ऑफ कंडक्टर से ज़्यादा बनाते हैं तो वहाँ पे अर्थ इफेक्ट को नेग्लेक्ट किया जा सकता है। तो यहाँ पे कोई अर्थ इफेक्ट नहीं होगा, नो अर्थ इफेक्ट, ठीक है। अब आपको जब आप इसका डेरिवेशन करोगे तो आपको डी एम बी की रिक्वायरमेंट होगी, तो डी एम बी कैसे निकालोगे, या फिर डी एम बी तो आपको पता चल जाएगी, डी एम बी आपकी हो जाएगी एच प्लस एच यानी कि टू एच, बट ये वाला डिस्टेंस कैसे निकालोगे, पाइथागोरस से निकाल सकते हो। ये कितनी है, ये है डी, ठीक है। ये वाली जो डिस्टेंस है वो तो आपको पता है कितनी है, स्मॉल डी है, और ये वाली जो डिस्टेंस है वो कितनी है, टू एच है, तो ये वाली कितनी हो जाएगी, ये आप इससे निकाल सकते हो पाइथागोरस को यूज़ करके, तो क्या आएगा, four H square plus D square. तो इसको आप यूज़ करते हो, इन सबको पुट करोगे इस इक्वेशन के अंदर, तो आपको फाइनल रिजल्ट ये मिल जाएगा। तो ये सारा कैपेसिटेंस का जो भी जितना भी डाटा था वो सब मैंने आपको करा दिया है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के अंदर एबीसीडी पैरामीटर को निकालना सीखेंगे, क्योंकि शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन और मीडियम ट्रांसमिशन लाइन में तो आपको पता है क्या किस किस का कॉम्बिनेशन होता है, कैपेसिटेंस और इंडक्टेंस का कॉम्बिनेशन होता है, जेड और वाई होते हैं, पाई और टी नेटवर्क हमने बनाए थे, तो वो तो सब आप इजीली बना लोगे। अब लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन जैसा कि हम जानते हैं कैसी होती है, यहाँ पे पैरामीटर्स कैसे होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर होते हैं, जबकि शॉर्ट और मीडियम में कैसे होते हैं, लम्प्ड पैरामीटर होते हैं। तो इन्हीं वजहों के कारण हम जो है डिस्ट्रीब्यूशन जो एबीसीडी पैरामीटर्स निकालेंगे उनको हम निकालते हैं, दूसरे मेथड से फाइंड आउट किया जाता है, तो वो हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे। So thank you.